नई सिक्षानीती 2020 क्या है कब लागू होगी नई सिक्षानीती की घोसना पिछले वर्ष 29 जुलाई 2020 को भारत सरकार द्वारा की गई 1986 के बाद सिक्षानीती में यह पहला बरा बदलाव है इसको विस्तार से जानेंगे भारतिय संबिधान के अनुसार 6 से 14 वर्ष तक आयू के बच्चों की सिक्षा सरकार द्वारा निशुल्क कराई जाती है UGC का गठन 1948 इसवी में डाक्टर राधा कृष्णन के अध्यक्षता में हुआ और उसी समय राष्टिरे सिक्षा नीती का भी निर्मार कारी शुरू हुआ भारत के सिक्षा के चेतर में पहला बरा बदला 1985 में हुआ था जो कि भारत के जाने माने बिद्वानों जो अलग-अलग चेतरों में एक्सपॉर्ट थे उनके द्वारा बनाए गए एक दस्तवेज सिक्षा की चुनावतियों पर अधारित था उस दस्तवेज में सभी विद्वानों और एक्सपॉर्ट्स ने इसके संबंध में अपने अपने मतों को रखा था जिसके अधार पर 1986 इस भी में भारत की नई सिक्षा नीती का निर्मार किया गया और जिसको मवजूदा परधान मंतरी राजीव गाधी द्वारा जारी किया गया 1986 के बाद 1992 में सिक्षा नीती में कुछ बदलाव किये गये थे और लगबग 34 साल बाद फिर से एकरंतिकारी बदलाव किया गया एजुकेशन पॉलिसी में यह बदलाव कृष्णा श्वामी कस्तूरी रंगन की अध्यक्षिता वाली कमेटी के रिपूर्ट की अधार पर किया गया है कुछ अहम बदलाव जैसे मानो संसाधन मंत्राले का नाम बदल कर फिर से सिख्षा मंत्राले कर दिया गया है संगीत कल्ला और रूची से संबंधित सब्जक्ट को मुख्य सब्जक्ट के रूप में जोड दिया गया है सिख्षा पर होने वाले वियाय को जीडीपी का 6% कर दिया गया है पहले यह जीडीपी का 4.43% था बर्स 2030 तक इस्कूलों में उपस्थिती को 100% करने का लक्ष रखा गया है सिख्षा नीती में मात्री भासा के अध्यान पर विसेश जोड दिया जाएगा साथ ही विसेओं की सीमा को समाप्त करने का परियास किया गया है कुल मिला कर देखें तो अब बोड की परिच्छाओं को पास करना थोड़ा असान हो जाएगा ग्रेजवेशन को निरंतर करने के साथ साथ इसे टुकरों में भी कर सकते हैं अर्थार्थ फर्स्ट इयर की सर्टिफिकेट को लेकर आप शेकेंड इयर की फार्म दो सल बाद भी भर शकेंगे साधारन भासा में समझे तो अपनी डिग्री को इयर गैप के साथ कर सकेंगे इसमें विदेसी भसाओं जैसे फ्रेंच, जर्मन, रशियन, अरेबिक, इत्यादी को भी महत्तोपुर्ण अस्थान दिया गया है और साथ साथ स्किल डेवलोप्मेंट पर भी खासा जोड दिया गया है अब जानते हैं कि नई सिच्छा नीती और पुरानी सिच्छा नीती में क्या अंतर है पुरानी सिच्छा नीती में स्कूलिंग का धाचा 10 प्लस 2 था लेकिन इसको बदल कर 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 कर दिया गया है क्या है 10 प्लस 2 और 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 का चक्कर इसको भी जानते हैं पुरानी सिख्छानीती के 10 प्लस 2 वाले धाचे में दो भाग हैं 10 और 2 10 वाले हिस्से का मतलब कक्षा 1 से 10 तक जिसे 6 से 14 वर्स तक के बच्चों के लिए बनाया गया था तथा प्लस 2 का मतलब 11 और 12 जो की 16 से 18 वर्स की आयू के छात्रों के लिए बनाया गया था अब बात कर लेते हैं 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 के धाचे की मतलब की 10 प्लस 2 वाले हिस्से को 4 बरावर भागों में बांट दिया गया है प्रथम भाग 5 वर्स का है जिसमें 3 से 8 वर्स के बच्चों के लिए बनाया गया है इसमें बच्चों को अधारभूत ग्यान देने की बिवस्था की गई है इसलिए इसे foundational stage कहा गया है इसका कारणिया है कि बच्चों के मस्तिस्क का लगभग 85% ग्रोथ प्राइमरी स्टेज में ही हो जाता है इसलिए प्री स्कूलिंग के 5 वर्सों के सिलेबस को इन सब बातों को ध्यान में रखकर बनाया गया है foundation stage में बच्चों को प्रथम 3 वर्स अंगनवारी, प्री स्कूल और प्ले स्कूल में बेसिक बातचित, अकारबोध और भासा की जनकारी दी जाएगी उसके बाद 2 वर्स तक बच्चों को क्लास 1 और 2 की पढ़ाई करेंगे दूसरे भाग 3 वर्स का है, जिसे preparatory stage का गया है इसका मतलब प्रारंभिक stage, इसमें कच्चा 3 से 5 को रखा गया है इस भाग में syllabus को पुरानी syllabus के कच्चा 8 से 11 वर्स के छात्रों के हिसाब से मनाया गया है इस stage में विद्यार्तियों को भासा और basic mathematics के साथ साथ विज्ञान भी पढ़ाया जाएगा तिसरा भाग 3 वर्स का है, जिसे माध्यमिक यानी middle भाग कहा गया है इस भाग में कच्चा 6 से 8 को रखा गया है इसमें syllabus को 11 से 14 वर्स तक के छात्रों के हिसाब से बनाया गया है इसमें कोसल विकास पर अधिक जोड़ दिया गया है चोथा और अन्तिम भाग जो 4 वर्स का है इसमें secondary stage है इस भाग में कच्चा 9 से 12 को रखा गया है जिसमें syllabus को 14 से 18 वर्स के छात्रों के हिसाब से बनाया गया है माध्यमिक चरन में सरकार ने अस्पष्ट कर दिया है कि अब syllabus और subject के सीमा को समाप्त कर दिया जाएगा secondary में पढ़ाय जाने वाले subject को बढ़ा दिया गया है जिससे छात्रों को अपने मन मुताबिक विश्यों को चुनने की आजादी मिली है यहां तक कच्चा 9 से 12 तक की पढ़ाई कंप्लीट हो जाती है अब आगे की 4 साल छात्रों को डिगरी की पढ़ाई करनी परेगी जिसमें subject को चुनने की पूरी आजादी है अब इसमें कोई यहां foundation नहीं है कि आपको graduation और अन्य बैचलर डिगरी को continue करना परेगा मानली जी आपने एक साल का बैचलर डिगरी कर लिया है और किसी बिशम परिस्थिती जैसे financial condition या health problem के कारण बीच में पढ़ाई को escape करना परता है तो आप आगे ऐसा कर सकते हैं अपने मार्क्सिट को लेकर पुना दो वर्स वाद या कितने भी time के बाद अपनी पढ़ाई को continue कर सकते हैं इस प्रकार हम देखें तो new education policy को पूरी तरह से छातरों के हीत में बनाया गया है लेकिन इसकी कुछ demerits भी हैं राज्यों के सहयोग के बीना नई सिक्षानीती को सही ढंक से लागू नहीं किया जा सकता हैं क्योंकि हर राज्यका अपना school board होता है अब जो की नई सिक्षानीती में विदेशी विद्यालियों को भी अमंतरित किया गया है ऐसे में अपने बच्चों को अच्छी सिक्षा के लिए एक मोटी रकम जुटाने परेंगे पैरेंट्स को अधिक आयवर्ग के पैरेंट्स के लिए यहां तो कोई समस्या नहीं होगी लेकिन मिडिल क्लास और लोवर क्लास के अविबावकों के लिए बच्चों की उच्छ सिक्षा एक चैलेंज हो सकता है अब सिक्षा निती में इतने सारे बदलाओं हुए हैं तो भारत सरकार को इन बदलाओं के अनुरूप, अनुभवी और कुसल अध्यापकों, रिसोर्सेज के साथ साथ अतरित धन की भी जरूरत होगी जो की सरकार के लिए एक चैलेंजिंग टास्क है इस सिक्षा निती को 2022 से लागू करने की बात सामने आ रही है वीडियो इनफर्मेटिव लगा हो तो सब्सकाइब कीजिए चैनल को साथ ही वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले बहुत बहुत धन्यवाद